ना ही आपको पार्लर जाने का झंझट, ना ही एक पैसा खर्चा करने का। मेरी तरह आप भी घर पे इस तरह का घरेलू उपाय यूज करके अपने अनचाहे बालों से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकती हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्किन का खूब सारा ध्यान आप लोग रख रहे होंगे। आज के इस वीडियो में जो घरेलू रेमेडी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, इसे लगाने के बाद आपको एक भी पैसा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही कहीं जाकर आपको पार्लर में घंटों टाइम देना पड़ेगा। इसे बनाइए, लगाइए, तुरंत आपके चेहरे के जो अनचाहे बाल हैं क्लीन हो जाएगा और दोबारा से उसकी ग्रोथ पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। आपके फेस पे दोबारा से एक भी बाल नहीं निकलेगा, इतना मेरी गारंटी है। कोलगेट आप लोग देख सकते हैं, लेकिन जो दूसरी चीज़ है इसके बारे में अभी आगे आप लोगों को बताऊंगी। इतनी पावरफुल इंग्रेडिएंट है कि आप लगाते ही जस्ट ही बोलेंगी वाओ, सच में इसने कमाल कर दिया। तो हम ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, चलिए देख लेते हैं कि इसे बनाना कैसे है। तो फिटकरी का यूज जब भी आप करती हैं अपने फेस के लिए तो तुरंत उसका पाउडर बनाया करिए। पाउडर बना करके रखिएगा मत, नहीं तो उसका जो असर है ना, जितना अच्छा रिजल्ट हमें चाहिए उतना अच्छा ही रिजल्ट नहीं देता है बाद में। तुरंत पाउडर बनाएंगी तो बहुत अच्छा ही फेस पे काम करेगा। तो तुरंत मैं पाउडर ही बनाती हूँ जब भी मुझे लगाना होता है तो, नहीं तो इसी तरीके से मेरे पास पत्थर ही रहता है। फिटकरी जो है बहुत पुराने ज़माने से यूज होता आ रहा है हमारे स्किन के लिए और कई तरीके से फेस पे काम भी करता है। बस लगाने का सही तरीका आपको पता होना चाहिए। तो हम यहाँ पे फिटकरी का पाउडर बना लिए हैं। अब उसके बाद हम यहाँ पे ले रहे हैं एक क्लीन बाउल, और क्लीन बाउल में हम दो चम्मच, मतलब कि दो से ढाई चम्मच यहाँ पे ले रहे हैं सिरका यानी कि विनेगर। यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है कि अगर घर का बना हुआ सिरका है तो सोने पे सुहागा हो जाएगा, क्योंकि उसमें पता है कि हम क्या मिक्स किए हैं, कैसे तैयार किए हैं। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो मार्केट से भी ला सकती हैं, ठीक है जी। हम यहाँ पे दो से ढाई चम्मच सिरका लिए हैं जो कि अचार में पड़ता है और बाकी सारा कई यूज में आता है। ये सिरका लेने के बाद इसमें आप आधा चम्मच फिटकरी का पाउडर डाल दीजिएगा, ठीक है जी। जो फिटकरी का पाउडर हम तैयार करके रखे हैं, अगर उसमें थोड़ा सा गुठली भी है, मतलब उसका जो दाना है थोड़ा बड़ा साइज का है, तभी इसमें घुल जाएगा। पर मतलब कि आप इसमें पत्थर ही मत डाल दीजिएगा, थोड़ा सा उसे कूट लीजिएगा, ठीक है। कूटने के बाद इसमें जब आप फिटकरी मिक्स करेंगी ना तो ये थोड़ा सा इसका जो कलर है ना थोड़ा चेंज भी होगा और धीरे धीरे ये फिटकरी का जो दाना है इसमें घुलता जाएगा। तो इसे हमें मिक्स करके रख देना है साइड में, अभी इसका काम नहीं है। अब दूसरे स्टेप में हमें करना क्या है, एक कटोरी लेना है। कोई भी रेमेडी हम कटोरी में ही तैयार करते हैं। तो यहाँ पे आप क्लीन बाउल लीजिएगा। क्लीन बाउल लेने के बाद इसमें हम जो ले रहे हैं फ्रेंड वो है सबसे पहले यहाँ पे हम ले रहे हैं कोलगेट। जी हाँ, वाइट वाला कोलगेट हम यहाँ पे ले रहे हैं।
कोलगेट जो होता है ना, वो हमारे Facial Hair को इंस्टेंट क्लीन करने में मदद करता है, उसके ग्रोथ को स्टॉप करता है। आपने यूज नहीं किया है तो कोलगेट का यूज करके देखिएगा। अगर आपके नोज के आसपास बहुत ज़्यादा ब्लैकेट है या तो स्किन बहुत ज़्यादा काला सा दिखता है, स्किन टैनिंग बहुत ज़्यादा आपके फेस पे है, तो आप कोलगेट का यूज करके इस समस्या से छुटकारा पा सकती हैं। पार्लर जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम यहाँ पे एक चम्मच भर के लिए हैं वाइट वाला कोलगेट। यहाँ पे जेल वाला कोलगेट मत लीजिएगा, मतलब कोई और कोलगेट आपको नहीं लेना है, सिर्फ वाइट वाला कोलगेट लेना है। और इसमें हम आधा चम्मच ही ले रहे हैं सिरका, यानी कि वाइट विनेगर, ठीक है। जो सिरका होता है ना, उसके बारे में क्या ही मैं बोलूँ, आप लगाएंगे तो खुद आपको फ़र्क दिखेगा आपके फेस पे। जो रोए होते हैं ना छोटे-छोटे बाल, वो तो एक बार में क्लीन करता है। जो बालों का जड़ है ना, उसे इतना ज़्यादा सॉफ्ट बना देता है, क्लीन कर देता है। ये बालों पे ही काम करता है। जो बालों का जड़ होता है ना, अनचाहे बाल, उस पे काम करता है, जाके बालों के जड़ों पे काम करता है, ठीक है। तो सिरका आप यूज किया करिए, नुकसान नहीं करता है फेस पे। बस उसकी क्वांटिटी थोड़ा सा आपको कम करके लगाना है। अगर आपका स्किन सेंसिटिव है तो, नॉर्मल स्किन है तो फिर आप अपने हिसाब से लगाइए। एक चम्मच कोलगेट है, आधा चम्मच इसमें हम लिए हैं सिरका, और तीसरी चीज़ हम यहाँ पे ले रहे हैं गेहूं का आटा, आधा चम्मच। ज़्यादा हमें आटा की ज़रूरत नहीं है, जिसकी कि हम सभी के घर में चपातियाँ बनता है, यानी कि रोटी, वही गेहूं का आटा आपको सिंपल लेना है। एक काफ़ी ज़्यादा चिकना पाउडर होता है ना, तो लगाने पे बालों में चिपक जाता है और चिपक जाता है जब उसे हम क्लीन करते हैं ना, तो बालों को लेकर के साथ में निकलता है। तो आप इसमें आधा चम्मच गेहूं का आटा ले लीजिएगा, ठीक है जी। यहाँ पर मैं कोई ऑप्शन आप लोग को नहीं दे रही हूँ, गेहूं के आटा ही आपको यहाँ पे लेना है। लेने के बाद इसे आपको स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करेंगे तो ये बिल्कुल क्रीम की तरह बनेगा और थोड़ा सा हमें इसे थिक ही बनाना है, पतला बिल्कुल भी नहीं करना है। अब इसमें एक और इंग्रेडिएंट जाने वाला है, उससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी आप लोग को हेल्पफुल लगे, पसंद आए, तो एक लाइक करके अपने फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। लाइक करने के लिए हर एक वीडियो में बोलती हूँ, पर आप लोग मतलब कि क्या ही मैं बोलूँ, लाइक आप लोग करना ही नहीं चाहते हैं। चलिए कोई बात, आपके पास कोई भी मॉइस्चराइज़र हो उसमें से थोड़ा सा मतलब कि आधा स्पून से कम ले लीजिएगा, क्योंकि इस तरह का घरेलू रेमेडी हम लगाते हैं ना तो स्किन हल्का सा ड्राई ड्राई रहता है। तो आप इसमें कोई भी अपना थोड़ा सा फेवरेट मॉइस्चराइज़र डाल दीजिएगा, जो कि अभी मैं मिक्स कर दी हूँ। अब चलिए देख लेते हैं कि इसे फेस पे लगाना कैसे है। तो अभी हम लगाने के लिए रेडी हो गए हैं, आप लोग देख सकते हैं। लगाने से पहले अपने स्किन को थोड़ा सा क्लीन कर लीजिएगा। मैं अभी जस्ट फेस वॉश करके आई हूँ और कुछ भी लगाने से पहले मैं अपने फेस को अच्छे से क्लीन करती हूँ। क्लीन करने के बाद जो हम विनेगर और फिटकरी वाला पानी बना करके रखे थे, उस एरिया पे हमें लगाना है जहाँ का इंस्टेंट हमें बालों को क्लीन करना है, ठीक है। अगर आपको कहीं जाना है और टाइम आपके पास नहीं है कि आप पार्लर में जाकर थ्रेडिंग कराएं, बिल्कुल भी नहीं टाइम है, तो आप इस रेमेडी को मेरे कहने पे एक बार लगा करके देखिएगा, इंस्टेंट आपको रिजल्ट देगा।
और तुरंत अनचाहे बालों को एक क्लीन कर देगा। आपको खुद यकीन नहीं होगा ना, लगाने के बाद आप यही बोलेंगी वाह आपने सच में बहुत अच्छी homeremedy शेयर की। इस पानी को लगा लीजिएगा, लगा करके छोड़ देना है जब तक ये स्किन पे सूख ना जाए, या तो थोड़ा सा फैन के नीचे बैठेंगी तुरंत ये सूख जाएगा। तो इस टिप्स को कर लीजिएगा, या तो अदरवाइज आप ऐसे ही मतलब कि कॉटन से क्लीन मत करिएगा, उस पानी के ऊपर ही इस क्रीम को आपको लगा लेना है, ठीक है जी। तो अभी मैं इसे अच्छे से लगा ले रही हूँ। मेरे अपर लिप पे बहुत कम हेयर्स की ग्रोथ है, बाकी पूरे फेस पे बाल नहीं है, तो पूरे फेस पे लगाने की क्या फ़ायदा। सेम इसी स्टेप को आप भी फॉलो करिएगा, ठीक है जी। अच्छे से हम लगा रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। थोड़ा सा टाइम दीजिएगा, कोई भी जल्दबाजी नहीं है, थोड़ा पेशेंस रख के अच्छे से करेंगे ना, और आपके अंदर विश्वास होना चाहिए कि मैं इतना मेहनत कर रही हूँ तो मुझे अच्छा रिजल्ट मिलना ही चाहिए, तो आपके फेस पे ज़रूर एक काम करेगा। अंदर से विश्वास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है फ्रेंड। कोई भी हम घरेलू रेमेडी यूज करते हैं और जब उसका रिजल्ट हमें बेटर मिलता है ना, तो अंदर से कितना ज़्यादा खुशी होता है। मुझे तो बहुत ज़्यादा होता है, बाकी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस क्रीम को जब आप लगाएंगी ना, तो लगाते समय आपको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से मसाज करना है बालों के अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। अच्छे से मसाज करिएगा। मसाज करने के बाद आपको करना क्या है, इसे छोड़ देना है दस मिनट के लिए। अभी मैं मसाज करके आप लोग को दिखा रही हूँ। सिर्फ एक उंगली की सहायता से आपको मसाज करना है। पूरी उंगली यहाँ पे आपको गंदा करने की ज़रूरत नहीं है, एक ही उंगली काफ़ी है मसाज करने के लिए। एक एक स्टेप आप लोग को इसलिए मैं दिखाती हूँ क्योंकि मेरी फैमिली में बहुत सारे टीनेजर बच्चे हैं, जो गर्ल होती हैं ना, जो कि हॉस्टल में रहती हैं, या तो जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं वही ज़्यादा हैं, तो इसलिए मैं एक एक स्टेप आप लोग को दिखाती हूँ। और बच्चों का कमेंट कुछ ज़्यादा ही आता है कि दीदी आप थोड़ा अच्छे से समझाया करिए, मुझे इसके बारे में बिल्कुल भी जानकारी नहीं है, तो इसलिए मैं अपने फैमिली के लिए थोड़ा सा वीडियो लंबा कर देती हूँ ताकि आपको परेशान ना होना पड़े और जो भी आप इंग्रेडिएंट का यूज करें, जो भी अपने फेस पे लगाएं, उसका रिजल्ट आपको बेटर मिले। तो इसलिए मेरा वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाता है, पर आप इतना अपने स्किन के लिए टाइम निकाल सकते हैं, इसमें आपका एक पैसा भी खर्चा नहीं होगा, जो कि मैं खुद नहीं खर्चा करती हूँ। मैं तो कभी भी पार्लर नहीं जाती हूँ। मसाज करने के बाद हमें एक कॉटन लेना है और कॉटन को गीला कर लीजिएगा। आप यहाँ पे हैंकी भी ले सकती हैं, ठीक है जी। मतलब इसे हमें क्लीन करना है, पानी से नहीं धुलना है। हैंकी के थ्रू या तो कॉटन के थ्रू आप इसे अच्छे से क्लीन करिएगा। बालों के अपोजिट डायरेक्शन में क्लीन करने के बाद आप अपने स्किन को अच्छे से धुल लीजिए। धुल लेंगे ना तो आपका स्किन पूरी तरह से क्लीन हो जाएगा, जो भी आप अपने फेस पे लगाई हैं साफ हो जाएगा। उसके बाद एक छोटा सा काम और आपको करना है, आपको अपने फेस पे बर्फ़ लगाना है, जो कि गुलाब जल का होना चाहिए। थोड़ा सा गुलाब जल लेकर आप बर्फ़ जमा लीजिएगा और आपके फ्रिज में होना ही चाहिए। अगर आप हर पंद्रह से बीस दिन पे पार्लर का चक्कर लगाती हैं या तो होम रेमेडीज का यूज करती हैं। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है, मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।